नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 27 सितंबर मंगलवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज के हेडलाइंस पर। सोनिया ने खड़गे माकन से राजस्थान के घटनाक्रम पर मांगी विस्तृत रिपोर्ट। पीएचईडी का चीफ इंजीनियर 10 लाख रुपए लेता गिरफ्तार। गुजरात विधानसभा चुनाव की तैयारियों की समीक्षा बैठक। जयपुर में WAKO India national kick boxing championship मंगलवार से होगी शुरू। कांग्रेस का आलाकमान कमजोर, पूनिया। और विशेष पिछड़ा वर्ग उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना के लिए 40 करोड़ का अतिरिक्त बजट प्रावधान। और अब खबरें विस्तार से। कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी ने राजस्थान में चल रही राजनीतिक उठापटक के बीच विधायक दल की बैठक में भेजे गए केंद्रीय प्रभारी मल्लिकार्जुन खड़गे तथा अजय माकन से पूरे घटनाक्रम पर विस्तृत लिखित रिपोर्ट देने को कहा है। राजस्थान विधायक दल की बैठक रविवार शाम को विधायक दल के दो धड़ों में हुई खींचतान के चलते नहीं हो पाई। बैठक के लिए नियुक्त पर्यवेक्षक मल्लिकार्जुन खड़गे और अजय माकन ने श्रीमती गांधी से उनके आवास पर उनसे मुलाकात की। इस दौरान कांग्रेस महासचिव संगठन के सी वेणुगोपाल भी विशेष रूप से इस बैठक में शामिल होने के लिए भारत जोड़ो यात्रा छोड़कर यहां पहुंचे थे। श्री वेणुगोपाल ने घटनाक्रम के बीच श्री गहलोत से फोन पर बात की थी कि गहलोत ने उन्हें बताया कि उनके हाथ में कुछ भी नहीं है। बैठक के बाद श्री माकन ने पत्रकारों से कहा कि राजस्थान के घटना को लेकर उन्होंने श्रीमती गांधी को पूरा विवरण बता दिया है, लेकिन श्रीमती गांधी ने उन्हें पूरे प्रकरण पर लिखित और विस्तृत रिपोर्ट देने को कहा है। ये पूछने पर कि रिपोर्ट कब तक देंगे तो उन्होंने कहा कि रिपोर्ट मंगलवार सुबह तक सौंप दी जाएगी। जयपुर एसीबी ने सोमवार को बड़ी कार्यवाही करते हुए पीएचईडी के चीफ इंजीनियर और ठेकेदार को रिश्वत लेते और देते गिरफ्तार किया। एसीबी ने ट्रैप मोबाइल को सर्विलांस पर रख कर किया। दरअसल एसीबी को मुखबिरों से जानकारी मिली थी कि पीएचईडी अर्बन में तैनात चीफ इंजीनियर मनीष बेनीवाल ठेकेदार कजोड़मल से एक बड़ी रकम लेने वाला है। सूचना मिलने पर एसीबी की टीम ने ठेकेदार और मनीष के मोबाइल को सर्विलांस पर रखा, लॉक एक्टिविटी पर भी नजर रखी। इसके बाद एसीबी को पता चला कि सोमवार दोपहर में मालवीय नगर गिरधर मार्ग के पास सरकारी आवास पर दोनों पैसों का लेन देन करने वाले हैं। इस पर एसीबी की टीम मौके पर पहुंची। शाम करीब छह बजे दोनों को रुपए का लेन देन करते गिरफ्तार किया। भारत निर्वाचन आयोग ने सोमवार को गांधीनगर में गुजरात के जिला स्तर के अधिकारियों और पुलिस तथा अन्य प्रवर्तन एजेंसियों के अधिकारियों के साथ राज्य में आगामी विधानसभा चुनावों की तैयारियों की समीक्षा की। मुख्य निर्वाचन आयुक्त राजीव कुमार और निर्वाचन आयुक्त अनूप चंद्रा इस समय राज्य के दो दिन के दौरे पर हैं। आयोग के एक बयान में कहा गया है कि आयोग कल गुजरात के मुख्य सचिव और पुलिस महानिदेशक के साथ बैठक करेगा। राजस्थान की राजधानी जयपुर में चौबीसवीं WAKO India national kick boxing championship 26 से 29 सितंबर तक आयोजित की गई है। वाको इंडिया किक बॉक्सिंग चैंपियनशिप के राष्ट्रीय अध्यक्ष अनिल कल्याण ने आज यहां प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि ये प्रतियोगिता सवाई मानसिंह स्टेडियम के इंडोर स्टेडियम में आयोजित की गई है और इसके लिए पहले दिन सोमवार को खिलाड़ियों का पंजीयन का काम किया गया और इस प्रतियोगिता का उद्घाटन मंगलवार को होगा।
राजस्थान के भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर सतीश पूनिया ने कांग्रेस आलाकमान को कमजोर बताते हुए कहा कि उसे राजस्थान की आम जनता एवं उनकी समस्याओं से कोई सरोकार नहीं है। डॉक्टर पूनिया ने नए मुख्यमंत्री पर रविवार को घटनाक्रम पर अपनी प्रतिक्रिया में मीडिया से ये बात कही। उन्होंने कहा कि इस घटनाक्रम से पहले भी ये लोग 50 दिन बाड़े में बंद रहे और भीतर अंतर्द्वंद रहा। मुख्यमंत्री के लिए जो महत्वाकांक्षाएं थी उससे कांग्रेस पार्टी पूरी तरह से बेनकाब हो गई। कुल मिलाकर ये कमजोरी जनता पर भारी पड़ी। जयपुर के रामबाग पोलो ग्राउंड में कानोता पोलो कप का फाइनल मुकाबला खेला जा रहा है। इसमें मंत्री अशोक चांदना भी खेल रहे हैं। चांदना को चीयर अप करने के लिए विधानसभा अध्यक्ष सीपी जोशी के साथ बीती रात इस्तीफा देने वाले तीन मंत्री और दो विधायक भी पहुंचे। इन मंत्रियों में राजेंद्र यादव, लालचंद कटारिया, उदयलाल आंजना, संयम लोढ़ा और सुदर्शन सिंह रावत शामिल रहे। दरअसल बीती रात राजस्थान सरकार के सबसे ज्यादा विधायकों और मंत्रियों ने विधानसभा अध्यक्ष को इस्तीफा दे दिया। ऐसे में पोलो मैच के दौरान इस्तीफा देने वाले विधायक और उसे मंजूर करने वाले विधानसभा अध्यक्ष की मौजूदगी में राजनीतिक हलकों में चर्चा का विषय बन गई है। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने देवनारायण योजना के तहत संचालित विशेष पिछड़ा वर्ग उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना के लिए 40 करोड़ रुपए के अतिरिक्त बजट प्रावधान के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। योजना के अंतर्गत चालू वित्त वर्ष में पात्र विद्यार्थियों को 88 करोड़ रुपए से अधिक की छात्रवृत्तियां पहले ही दी जा चुकी है। दिल्ली की एक अदालत ने दिल्ली वक्फ बोर्ड से जुड़े कथित अवैध भर्ती के मामले में आम आदमी पार्टी विधायक अमानतुल्लाह खान को सोमवार को चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया। विशेष न्यायाधीश विकास ढुल ने खान की पाँच दिन की पुलिस हिरासत को समाप्त होने और दिल्ली पुलिस की भ्रष्टाचार निरोधक शाखा की याचिका पर सुनवाई के बाद ये आदेश दिया। फ्रांस के राजदूत इमैनुअल लेनिन और उनकी पत्नी रविवार को राजस्थान के डूंगरपुर आए। यहां उनका पूर्व राज्यसभा सांसद हर्षवर्धन सिंह और उनके परिवारजन ने स्वागत किया। उन्होंने उदयविलास पैलेस, जूना महल को देखा और डूंगरपुर के बारे में पूरी जानकारी ली। वे ऐतिहासिक विरासत को देखकर बहुत खुश हुए। उन्होंने डूंगरपुर के स्वच्छता अभियान को लेकर हुए कार्य की प्रशंसा करते हुए कहा कि यहाँ आकर मन खुश हुआ। उनका यहाँ परंपरागत रूप से स्वागत किया गया। बाद में उन्होंने गैबसागर झील और उदयविलास पैलेस से लेकर विंटेज कारों को देखा। जयपुर नगर निगम ग्रेटर मेयर सौम्या गुर्जर के खिलाफ गहलोत सरकार जल्द बड़ा एक्शन ले सकती है। सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होने और आदेशों की कॉपी मिलने के बाद ऐसे कयास लगाए जा रहे हैं कि सौम्या को भी पार्षद और मेयर पद की सदस्यता से हटाया जा सकता है। सूत्रों की माने तो स्वायत्त शासन विभाग ने मेयर को पद से बर्खास्त करने के प्रस्ताव भी तैयार कर लिया है। जल्द ही मंजूरी के लिए नगरीय विकास मंत्री शांति धारीवाल को भिजवाया जा सकता है। वहीं दूसरी तरफ मेयर के पास अब एक ही विकल्प बचा है और वे हाईकोर्ट जाकर न्यायिक जांच की चुनौती दे सकते हैं।
कांग्रेस राष्ट्रीय अध्यक्ष पद चुनाव को लेकर बड़ी खबर है। इसमें राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को जबरदस्त झटका लगा है। वो इस पद की दौड़ से बाहर हो सकते हैं। मीडिया के मुताबिक कांग्रेस के वरिष्ठ नेता अब उन्हें पार्टी अध्यक्ष के रूप में नहीं देखना चाहते। कांग्रेस के पर्यवेक्षकों मल्लिकार्जुन खड़गे और राजस्थान के प्रभारी अजय माकन ने अनुशंसा की है कि अशोक गहलोत को पार्टी अध्यक्ष न बनाया जाए। जानकारी के मुताबिक दोनों पर्यवेक्षकों मल्लिकार्जुन खड़गे और अजय माकन ने कुछ विधायकों के खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई करने की बात कही है। कांग्रेस प्रदेश प्रभारी अजय माकन ने कहा कि विधायक दल की बैठक में कांग्रेस विधायकों का नहीं आना अनुशासनहीनता है। इस बैठक के दौरान उन्होंने खुद बैठक बुला ली, ये भी अनुशासनहीनता है और हम देखते हैं कि क्या एक्शन लिया जा सकता है। पंचायत समिति मालपुरा की ग्राम पंचायत कलमंडा में कार्यरत ग्राम विकास अधिकारी धर्मराज सैनी को एसीबी ने पंद्रह हजार रुपये की रिश्वत लेते रंगे हाथों गिरफ्तार किया। आरोपी वीडियो ने ये रिश्वत प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत दूसरी किस्त पास करने की एवज में मांगी थी। आवास और अन्य ठिकानों पर तलाश जारी है। एसीबी एएसपी राजेश आर्य के नेतृत्व में कार्रवाई की गई। एएसपी राजेश आर्य ने बताया कि ग्राम विकास अधिकारी धर्मराज सैनी निवासी अलियारा तहसील टोडा राय सिंह को पंद्रह हजार की राशि के साथ गिरफ्तार किया गया। आरोपी वर्तमान में ग्राम पंचायत कलमंडा में कार्यरत है और ग्राम पंचायत पचेवर का अतिरिक्त चार्ज भी है। परिवादी ने एसीबी को शिकायत दर्ज कराई कि प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत दूसरी किस्त जारी करने की एवज में बीस हजार रुपये की राशि की डिमांड की गई। सौदा पंद्रह हजार रुपये में तय हुआ। शिकायत के बाद एसीबी ने मामले का सत्यापन कर जांच की। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।